Hey guys, welcome back to my YouTube channel RBP educational tricks. दोस्तों ये हमारा Excel का पार्ट सात है, जिसमें हम लोग देखने वाले हैं किसी भी font को Excel में फॉर्मेट कैसे करेंगे। उसके साथ साथ हम लोग देखेंगे रो एंड कॉलम को एडजस्ट करना, अलाइनमेंट ग्रुप का काम देखेंगे और साथ में हम लोग देखेंगे किसी भी बॉर्डर्स को फॉर्मेट कैसे करते हैं। इसे पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था फार्मूला क्रिएट करना, फार्मूला को कॉपी करना, सम करना, मैक्सिमम मिनिमम एवरेज और डिफरेंट वैल्यूज़ को सम करना, उसके साथ साथ काउंट नंबर भी निकालना देखे थे। तो अगर वो वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा तो उस वीडियो को आप लोग देख लीजिए ताकि ये भी वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए बिना टाइम के बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग देखेंगे फॉर्मेटिंग फॉन्ट्स इन Excel, मतलब किसी भी font को Excel में फॉर्मेट कैसे करते हैं। तो दोस्तों बात करेंगे अगर हम तो नॉर्मली Excel में जो आपको font सेट रहता है वो कैलिब्री सेट रहता है और उसका font साइज जो रहता है वो 11 पे रहता है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे दिख रहा होगा estimate sales and profit worksheet, इसका जो है font स्टाइल और font साइज दोनों अलग-अलग दिख रहे होंगे। तो ये कैसे कर सकते हैं? तो सबसे पहले हम इसका क्या करते हैं कि फॉर्मेट चेंज करते हैं, जैसा कि पहले दिखता था वैसा ही कर लेते हैं। जैसे कि ये नॉर्मली पहले यहाँ से कैलिब्री दिखता है स्टार्टिंग में, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए अगर आपको किसी भी सेल्स का जो डाटा है उसका font चेंज करना है तो font चेंज करने के लिए उस डाटा को आप सेलेक्ट करिएगा। जैसे कि मुझे इसका चेंज करना है तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा। फिर आपको यहाँ पे font ग्रुप में जाना है और यहाँ पे आपको जो भी font सेलेक्ट करना होगा उसे आप सेलेक्ट कर सकते हो। इस तरह से सेलेक्ट हो जाएगा और आपका जो डाटा है वो कुछ इस तरह से दिखना स्टार्ट हो जाएगा, अट्रैक्टिव बना सकते हो। उसी तरह से अगर मुझे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल मैं इसे करना है तो यहाँ से मैं font चेंज कर सकता हूँ। जो भी font लगाना होगा बहुत सारे font आपको मिल जाएंगे। और अगर इसका साइज़ मुझे चेंज करना है तो यहाँ से मैं इसका साइज़ भी चेंज कर सकता हूँ इस तरह से, ठीक है। और उसके नीचे आपको दिख रहा होगा बोल्ड। अब ये बोल्ड का काम क्या होता है, यहाँ पे जो डाटा दिख रहा है अभी ये ज़्यादा थिकनेस में नहीं है और अगर मैं यहाँ बोल्ड पे क्लिक कर देता हूँ, जैसे इसे सेलेक्ट करता हूँ टोटल को और यहाँ पे बोल्ड पे क्लिक करता हूँ, अब देखिए यहाँ पे कुछ हाईलाइट ज़्यादा हो गया है जिससे देखने में ज़्यादा ही अट्रैक्टिव लग रहा है। इसी तरह से आप इस सेल को सेलेक्ट करके यहाँ से इटैलिक, अंडरलाइन कर सकते हो या फिर इस font का कलर चेंज करना होगा तो यहाँ से आप font का कलर भी चेंज कर सकते हो। इस तरह से आप किसी भी डाटा को फॉर्मेट करके अपने Excel शीट को अट्रैक्टिव बना सकते हो। अब जैसा कि यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये अभी हाईलाइट है, ठीक है। तो यहाँ से हाईलाइट होता है, नॉर्मली पहले ऐसा दिख रहा था, लेकिन मुझे इसका जो है इसे सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पे अगर मैं क्लिक कर दूँ हाईलाइट कलर पे और यहाँ से जो भी कलर सेलेक्ट करूँगा वो टेक्स्ट के बैकग्राउंड में लग जाएगा। उसी तरह से आप यहाँ से font चेंज कर सकते हो उस सेल का। यहाँ पे देखिए, जैसे कि मैं यहाँ पे ब्लू कलर सेलेक्ट कर लूँ तो अब एस्टिमेट जो है वो ब्लू दिख रहा है और यहाँ से बोल्ड और इटैलिक करके थोड़ा सा साइज बढ़ा दूंगा इसका। अब देखने में आप देख सकते हो थोड़ा सा ज़्यादा ही अट्रैक्टिव लग रहा है। तो इस तरह से आप किसी भी टेक्स्ट का font चेंज कर सकते हो, उसका साइज़ बढ़ा या घटा सकते हो। यहाँ से बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ से font कलर और हाईलाइट कलर जो है ये दोनों फिल कलर सब चेंज कर सकते हो, ताकि आपका जो सेल्स है, सेल्स में जो फॉन्ट्स हैं वो देखने में अच्छे लग सकें। ओके, तो आप समझ गए होंगे font का क्या काम होता है, font को फॉर्मेट कैसे करते हैं, ये font ग्रुप में ये सारा। ओके, अब हम लोग देखेंगे किसी भी font जो रोज एंड columns हैं, रो और columns जो हैं, इसको हम लोग एडजस्ट कैसे करेंगे, एडजस्ट करना सीखेंगे। जैसे कि मुझे अगर इस सेल्स को, यहाँ पे सेल्स ऑफ मंथ लिखा हुआ था जो कि क्लियर नहीं दिख रहा है, अब मुझे इसका साइज बढ़ाना है तो क्या करूँगा, इसको सेलेक्ट करूँगा कॉलम को, इसे थोड़ा सा ड्रैग करके भी आप कर सकते हो, तो आप देख सकते हो यहाँ से ड्रैग करने पे इसका साइज चेंज कर सकते हैं। इसी तरह से अगर मैं चाहता हूँ कि जितने भी columns हैं, रोज हैं, सबका जो है सेम साइज़ रहे, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले सारे को सेलेक्ट कर लूँगा और किसी एक को पकड़ के थोड़ा सा एडजस्ट करूँगा, सब सेम साइज़ के हो जाएंगे। आप देख सकते हो सारे जो columns हैं सेम साइज़ के हो गए। या फिर आप इस पर सेलेक्ट करके अगर इसका बढ़ाना है तो इस पर डबल क्लिक करोगे, ये खुद से एडजस्ट हो जाएगा। और इसी का, इसका जो काम है, आप यहाँ सेल्स ग्रुप में फॉर्मेट में जाकर भी कर सकते हो, रो की हाइट को चेंज कर सकते हो, ऑटो फिट कर सकते हो रो हाइट। जैसे रो की हाइट को मुझे ऑटो फिट करना है तो यहाँ रो की हाइट को ऑटो फिट कर सकता हूँ। कॉलम का वेड्थ अगर बढ़ाना घटाना है तो यहाँ से कॉलम वेड्थ घटा बढ़ा सकते हैं। यहाँ से ऑटो फिट करूँगा, यहाँ पे देखिए ऑटो फिट हो चुका है। अब जैसे कि यहाँ पे मुझे अप्रैल वाले का जो है हाइट और जो बढ़ाना है तो मैं यहाँ पे रो हाइट पे क्लिक कर दूंगा और यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ 25 और मैं इंटर प्रेस करूँगा, आपको कुछ चेंजेस दिख रहे होंगे, यहाँ पे जो है 25 हो गया है। उसी तरह से फॉर्मेट में जाके आप कॉलम विड्थ को भी यहाँ पे अगर 13 है, मैं इसे भी कर देता हूँ 25 और इंटर प्रेस करूँगा, आप देख सकते हो सारा जो है बड़ा बड़ा हो चुका है। इस तरह से आप किसी भी जो सेल्स हैं या फिर रो हैं, कॉलम है, उसका साइज बढ़ा या घटा सकते हो, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे किस तरह से आप रो और कॉलम के साइज़ को बढ़ाएंगे या घटाएंगे। अगर रोज़ के साइज़ को बढ़ाना घटाना है तो आप यहाँ से पकड़ के भी स्क्रॉल करोगे नीचे या ड्रैग करोगे तो इसे घटा या बढ़ा सकते हो। अगर सबका करना है एक साथ एडजस्ट तो सारे को सेलेक्ट करेंगे और किसी एक को पकड़ के एडजस्ट करोगे सारा उसी साइज़ में आ जाएगा। आप देख सकते हो सारे का साइज़ बराबर हो चुका है, एक तरह से सभी के साइज़ हैं। इस तरह से आप एडजस्ट कर पाओगे, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि रो एंड कॉलम का जो एडजस्टमेंट है वो आपको किस तरह से करना है अपने डाटा के हिसाब से। ओके, अगला टॉपिक हमारा है अलाइनमेंट इन Excel. Excel में आपको होम टैब में ही यहाँ पे एक अलाइनमेंट ग्रुप दिख रहा होगा, जिसमें यहाँ पे अलाइनमेंट और wrap text, merge and centre का ऑप्शन मिलता है आपको। ओके, तो हम उसका यूज करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं इसका जो है मर्ज एंड सेंटर हटा देता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे किसी भी टेक्स्ट का जो टेक्स्ट होते हैं हमारे सेल्स में वो यहाँ पे लेफ्ट साइड में अलाइन रहते हैं और नंबर जो होते हैं वो राइट साइड में अलाइन होते हैं। ये डिफ़ॉल्ट सेट रहता है। अगर आपको किसी कारणवश इस सारे जो सेल्स हैं इसका जो टेक्स्ट है इसको आपको राइट साइड में करना है तो क्या करोगे, आपको यहाँ पे कुछ ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे कि ये देखिए, आपको ये है टॉप अलाइन, ये आपका है मिडिल अलाइन, ये आपका बॉटम अलाइन, यहाँ पे लेफ्ट सॉरी लेफ्ट अलाइन, यहाँ पे सेंटर अलाइन और ये है राइट अलाइन। तो आपको अगर राइट में करना है तो आप क्या करोगे, यहाँ से आप राइट वाले पे क्लिक करोगे, आपका सारा टेक्स्ट राइट में आ जाएगा। उसी तरह से अगर आपको इस नंबर को सेंटर में करना है तो आप यहाँ पे सेंटर पे क्लिक करोगे, सेंटर में आ जाएगा। फिर से डबल क्लिक करेंगे तो वो राइट साइड में आ जाएगा। सेंटर पे क्लिक करेंगे तो से आप देख सकते हो ये सेंटर में आ गया, ठीक है। तो इस तरह से आप कर सकते हो। ओके, अब यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि ये देखिए आपका ये अलाइनमेंट में ये देख रहा हो ओरिएंटेशन का एक ऑप्शन दिख रहा है। ओरिएंटेशन का क्या काम होता है, जैसे कि मुझे ये ओरिएंटेशन अगर इसमें लगाना है तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा। यहाँ ओरिएंटेशन पे क्लिक करके आप एंगल क्लॉकवाइज वर्टिकल रख सकते हो। जैसे कि मैं वर्टिकल करता हूँ तो आप देख रहे हो जे ए एन अभी वर्टिकल दिख रहा है। अगर मुझे दूसरा सेट करना है तो आप यहाँ पे देख सकते हो टेक्स्ट डाउन अप या फिर एंगल क्लॉकवाइज अलाइन एंगल जो है काउंटर क्लॉकवाइज, तो इस पर क्लिक करूँगा। अब देखिए आप कुछ इस तरह से दिख रहा है। या फिर आप रो-, रोटेट टेक्स्ट अप लिख सकते हो तो कुछ इस तरह से दिख जाएगा। तो आप अपने कंफर्टेबल, आप अपने एडजस्टमेंट के हिसाब से यहाँ से ओरिएंटेशन को सेट कर सकते हो। और यहाँ पे आपको बहुत सा फॉर्मेट सेल अलाइनमेंट का भी एक ऑप्शन मिलता है जिस पे आप क्लिक कर सकते हो और आप यहाँ से फॉर्मेट कर सकते हो कि आपको किस तरह से रखना है। ओके पे क्लिक करोगे आपका एडजस्टमेंट हो जाएगा। ओके, तो मैं इसे अभी नॉर्मल कर देता हूँ सबसे पहले। तो अभी हमारा ये नॉर्मल हो चुका है। अब आप हम लोग देखने वाले हैं यहाँ पे रैप टेक्स्ट का यूज़। अब रैप टेक्स्ट क्या होता है, जब आप किसी भी टेक्स्ट को लिखते हो, जैसे कि मैंने फर्स्ट सेल में इसे लिखा है और मैं चाहता हूँ ये सिर्फ फर्स्ट सेल में ही दिखे, तो आप यहाँ रैप टेक्स्ट पे क्लिक करोगे, अभी ये सिर्फ फर्स्ट सेल में आ गया है, ठीक है। अगर रैप टेक्स्ट हटा देंगे तो ये फिर आपको यहाँ पे कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो किसी भी टेक्स्ट को एक सेल में ही ज़्यादा बड़ा ना दिखे और यहाँ पे जैसे कि मैं इसे छोटा कर देता हूँ और यहाँ पे सेल्स ऑफ मंथ अच्छे से नहीं दिख रहा है तो मैं क्या करूँगा, रैप टेक्स्ट कर दूँगा। अब ये देखिए आपको सेल्स ऑफ मंथ एक ही सेल में आपको दिख रहे होंगे। तो इस तरह से कर सकते हैं। अब जैसे कि यहाँ पे देखिए ये सेल वन में है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये पूरा में हो, मर्ज एंड सेंटर हो जाए और बीच में दिखे। तो क्या करूँगा, मैं एस्टिमेट वाला सेलेक्ट करके यहाँ से मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करूँगा। अब आप देख सकते हो सबसे पहले रो वन सेलेक्ट करना है, फिर मर्ज एंड सेंटर पे क्लिक करना है। अब देखिए ये अभी चला गया है मर्ज एंड सेंटर, मतलब ये पूरे बीच में, लेकिन मुझे क्या करना है, मुझे इस सेल से, मतलब मुझे यहाँ से ए से लेकर और मुझे यहीं तक रखना है। ये जैसे कि पहले मैं मर्ज एंड सेंटर हटाऊंगा और इसे सेलेक्ट करके मुझे यहीं तक मर्ज एंड सेंटर करना है, तो मैं यहाँ पे मर्ज एंड सेंटर कर दूंगा। अब आप देख सकते हो ये जो एस्टिमेट सेल्स एंड प्रॉफिट लिखा हुआ है ये बीच में लिखा हुआ है। तो इस तरह से आप जो है अलाइनमेंट कर सकते हो, रैप टेक्स्ट कर सकते हो, मर्ज एंड सेंटर कर सकते हो किसी भी टेक्स्ट को, ताकि देखने में अच्छा लगे। अब अगला है हमारा formatting borders in Excel. Excel में बॉर्डर को कैसे लगाते हैं, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा बॉर्डर का। इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं, bottom borders, top borders, left right, no borders, all borders. तो आपको अगर इसमें से बॉर्डर लगाना है, जैसे कि मुझे इस टेक्स्ट में यहाँ पे जो है नंबर्स, इसमें हमें बॉर्डर लगाना है, तो मैं इसे सेलेक्ट करूँगा और जिस भी तरह का मुझे बॉर्डर लगाना होगा यहाँ पे क्लिक करके, जैसे कि मैं इसमें लगा देता हूँ थिक बॉक्स बॉर्डर। तो अभी इसमें बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। अब दिखेगा कैसे, हम किसी दूसरे जगह सेलेक्ट करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो हमारा सेल्स है ये हमारा हाईलाइट है। अगर मुझे सब में टोटल्स में बॉर्डर लगाने हैं तो कुछ इस तरह से मैं सेलेक्ट करूँगा, यहाँ बॉर्डर्स पे जाके ऑल बॉर्डर्स कर दूंगा तो सारे टेक्स्ट में कुछ इस तरह से बॉर्डर्स लग चुके हैं। तो आप इस तरह से अपने टेक्स्ट में बॉर्डर्स लगाकर उसे अट्रैक्टिव बना सकते हो। मुझे पूरे पेज, पेज में बॉर्डर लगाना होगा तो मैं कंट्रोल के साथ ए प्रेस करूँगा ताकि ऑल सेलेक्ट हो जाए। फिर यहाँ बॉर्डर्स पे जाऊँगा और यहाँ से फिर से मैं ऑल बॉर्डर्स कर दूंगा। अब आप देख सकते हो पूरे सेल्स मतलब पूरे पेज में यहाँ पे बॉर्डर्स लग चुके हैं। तो इस तरह से आप कोई भी बॉर्डर लगा सकते हो, बॉर्डर हटा भी सकते हो। आप चाहो तो यहाँ से कंट्रोल जेड प्रेस करो, बॉर्डर हट जाएगा, या फिर इसका बॉर्डर हटाना है तो यहाँ पे जाओ, नो बॉर्डर्स कर दो, बॉर्डर गायब हो चुके हैं। तो किसी भी टेक्स्ट या सेल्स में या फिर रोज कॉलम में बॉर्डर्स लगाने के लिए आप यहाँ पे जाके बॉर्डर्स लगा सकते हो। तो आई होप कि यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही एक्सेल सीरीज देखते रहने के लिए हमारे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।